Welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं, ये ऑफिशियल पेपर है fitter 1st year का, ठीक है, जो कि सीबीटी एग्जाम में आया हुआ है। तो आप लोगों का भी अगर सीबीटी एग्जाम है तो ये वीडियो जरूर देखिएगा अंत तक, आपको आइडिया लग जाएगा कि कहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं ना ITI fitter, fitter 1st year की, उसका मैंने ऑलरेडी वीडियो, फुल वीडियो बना रखा है पाँच घंटे का। अगर आप देखना चाहेंगे तो देख लीजिएगा, उससे बाहर कुछ भी नहीं पूछेगा। तो आपको क्या करना है ना, यूट्यूब पे Success Career सर्च करिएगा और Success Career पे चले जाइएगा। और यहाँ पे आप लोग ना, यहाँ पे जो प्लेलिस्ट वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है आपके मोबाइल पे, ये प्लेलिस्ट में आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा Fitter Theory, ठीक है, CBT exam 2022 1st year CBT exam paper. इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे जितने भी वीडियो हैं एक से लेकर पंद्रह तक वीडियो डाली गई हैं, जो कि इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा। हंड्रेड परसेंट मतलब कि इससे ही बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं बनने वाला है। तो आप पंद्रह वीडियो देख जाइए या सिर्फ एक वीडियो पाँच घंटे बारह मिनट का बनाए, जिसमें ये चार सौ अस्सी एमसीक्यू जो है भारत स्किल निमी पैटर्न पे, इसमें मैराथन मैंने बना दिया है पाँच घंटे का। इससे बाहर चार सौ अस्सी क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। चाहे एक वीडियो ये पाँच घंटे का देख लीजिए या पंद्रह वीडियो मैंने अलग अलग करके बना दिया है आपके आराम के लिए, तो ये देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग fitter 1st year की जो सीबीटी एग्जाम हुआ था पिछले साल, उसका आंसर की है ये, ठीक है। ये आंसर की आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा और फिटर की पूरी क्लास की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग देख सकते हैं। चलिए एक एक क्वेश्चन को हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, पहला जो क्वेश्चन आया था एग्जाम में वो दिया था what is the name part mark as X, ठीक है, थ्री जा चक, ये थ्री जा चक दिखाया गया है यहाँ पे, ठीक, ये थ्री जा चक है। इसमें जो बाहर की तरफ ये एक्स दिखाया गया है ये क्या है, देखिए तीन जबड़े चक में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है ये पूछा गया है। तो ये क्या है, तो ये एक्सटर्नल जा है ना, ये कौन सा है, एक्सटर्नल जा। देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल जा हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे सीबीटी एग्जाम में पूछा था, दिया था which part is mainly support the lengthy of job lathe machine, ठीक है, कौन सा भाग मुख्य रूप से खराद मशीन में लंबी जाब को सपोर्ट करता है। तो स्टेडी रेस्ट जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्टेडी रेस्ट जो है वो लंबी जाब को क्या करता है, सपोर्ट करता है। तीसरा क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कुछ इस प्रकार दिया हुआ था, what is the name of part mark X in the dial gauge. Dial gauge में एक्स के रूप में भाग यहाँ पे दिखाया गया है, ये वाला पार्ट, इसका नाम क्या है, ठीक है। चार ऑप्शन देख लेते हैं, ये डायल गेज में दिया हुआ है कि नाम बात बताना है आप लोगों को। तो ये क्या है, प्लंजर है। ये वाला पार्ट जो दिखाया गया है ये क्या है, प्लंजर है, इसको पॉइंटर बोलते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
चौथे नंबर पे यहाँ पे दिखाया गया था कि part name the portion marked as X in screw thread. Screw thread में जो ये पार्ट दिखाया गया ना, इसका नाम आपको बताना है एक्स के रूप में, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी को क्या करना है आपको बताना है। चलिए देखते हैं चार ऑप्शन क्या दिया हुआ था। देखिए हिंदी में भी ये क्वेश्चन दिया हुआ था, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, डेप्थ बोलते हैं। रूट से लेकर क्रेस्ट से लेकर रूट तक की बीच की दूरी जो होता है ऊर्ध्वाधर दूरी, उसी को क्या बोलते हैं, डेप्थ बोलते हैं। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दिया हुआ है identify the type of bolt. इस जो बोल्ट दिखाया गया है यहाँ पे, ये कौन से टाइप का बोल्ट है ये दिखाया गया था। चलिए, तो ये कौन टाइप का है, तो ये bolt with clearance hole correct answer हो जाएगा। यहाँ पे क्लियरेंस दिया गया है, आप लोग देखेंगे तो साइड में, ठीक है। तो ये कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, bolt with clearance hole correct answer हो जाएगा, ठीक है। देखिए आप वीडियो को अंत तक देख जाइएगा। फिर यहाँ पे सिक्स नंबर का अगर आप देखेंगे तो दिया है ड्रिल के बिंदु कोण को कौन तय करता है ना, which decided the point angle of drill. तो ये जॉब मटेरियल क्या करता है, ये तय करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन ग्राइंडिंग व्हील में बांड ताकत को इंगित करता है, तो ग्रेड जो होता है ये बांड ताकत को इंगित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आठवां पूछा हुआ था what is the name of the file. इस टाइप का फाइल दिखाएगा आपको, ठीक है। फिगर डायरेक्टली एग्जाम में पूछ देगा, पूछेगा कि कौन सा फाइल है, तो ये कौन सा है, रोटरी फाइल है ना, रोटरी फाइल आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what is the name of tool. ये टूल पूछ रहा है, ये किस टाइप का टूल है, ये फिगर में आप लोग जो देख रहे हैं किस टाइप का है, तो ये जो टूल दिया हुआ है ना ये किस टाइप का है, तो ये स्टार व्हील ड्रेसर है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, स्टार व्हील ड्रेसर बना हुआ है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या दिया था एग्जाम में, दसवां नंबर दिया था, जस्ता निकालने के लिए किस अयस्क का उपयोग करते हैं, तो कैलेमाइन का इस्तेमाल करते हैं। गैलेना से पूछेगा तो ये लीड निकाला जाता है, लीड सीसा, गैलेना से सी, बक्साइड एल्युमिनियम, बक्साइड से एल्युमिनियम निकाला जाता है, ठीक है। तो ये तीनों याद रखना है, तीनों एग्जाम में पूछता है। दिया है what is the colour of aluminium, तो एल्युमिनियम का कलर कैसा होता है सभी को पता है, व्हाइट कलर का होता है, सफेद होता है। अगला क्वेश्चन दिया था what is the name of the element of screw mark as X. X के रूप में यहाँ पे जो एंगल दिखाया गया है, देखिए ये एंगल ही डिनोट कर रहा है, तो ये क्या है, यहाँ पे चार ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो देखिए थ्रेड एंगल दिया हुआ है, एंगल में थ्रेड एंगल, बाकी एंगल कोई दिया ही नहीं है। क्रेस्ट रूट पिच, इसे क्या कहते हैं, चलिए इसको भी समझ लीजिए। जो ऊपर की तरफ उभरा हुआ भाग यहाँ पे निकला हुआ है ना, ये क्या कहलाता है, ये क्रेस्ट कहलाता है। जो नीचे की तरफ है ये रूट कहलाता है, ठीक है। पिच क्या कहलाता है, तो एक रूट से दूसरे रूट के बीच की दूरी पिच कहलाता है, या एक क्रेस्ट से लेकर दूसरे क्रेस्ट के बीच की दूरी को पिच कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया था BIS प्रणाली में मूलभूत विचलन की संख्या कितनी होती है, तो ये याद रखना है कितना होता है, 25 होता है। अगला 14 नंबर का क्वेश्चन दिया था what is the name of the operation. ये ऑपरेशन जो दिखाया गया है ये क्या है ना, तो ये क्या किया जा रहा है, काउंटर बोरिंग किया जा रहा है, ठीक है। काउंटर बोरिंग देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। काउंटर बोरिंग में क्या होता है देख लेते हैं। पहले से जो बना हुआ छिद्र है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे अंदर की तरफ ऑलरेडी छिद्र बनाया गया है, तो काउंटर बोरिंग में उस छिद्र को बड़ा करके बना दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। दिया है what is the name of the file. ये किस प्रकार का फाइल यहाँ पे दिखाया गया आपको ना, चार ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो ये हैंड फाइल है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हैंड फाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया है बेंट स्निप्स का उपयोग क्या है, तो ये सर्कुलर कट काटने के लिए बेंट स्निप का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे what is the name of PPE. PPE का फुल फॉर्म क्या होता है, तो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है। पीपीई का फुल फॉर्म पूछ लेता है, लेकिन यहाँ पे जो फिगर दिया हुआ है इस इक्विपमेंट का नाम बताना है, पीपीई का नाम। तो ये क्या करते हैं, वेल्डिंग करते समय ये ग्लास को पहन के क्या किया जाता है, वेल्डिंग किया जाता है। तो क्या है ये वेल्डिंग वेल्डिंग हैंड स्क्रीन है, हैंड से पकड़ के देखा जाता है वेल्डिंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर का देखेंगे। दिया है किस बियरिंग का भार इसके अक्ष के समांतर होता है, तो ये थ्रस्ट बियरिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दिया है what is the angle of counter sink tool used on the hole of the threaded. Threaded होने वाले छेद पर उपयोग किए जाने वाले काउंटर सिंकिंग टूल का नाम क्या है, तो ये 120 डिग्री करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दिया है what part of the reamer is remove the chips. Reamer का कौन सा भाग चिप्स को हटाता है, तो फ्लूइड जो होता है ना ये क्या करता है, ये ये रीमर के भाग के चिप्स को हटाता है। सॉरी, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, काउंटर सिंक हेड स्क्रू का कोण कितना होता है, तो वो 90 डिग्री होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। 22 नंबर का क्वेश्चन दिया था, ये सभी प्रीवियस ईयर सीबीटी एग्जाम के आंसर किए हैं जो हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए 22 नंबर पे आ गया हूँ ना, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आंसर की दिया हुआ है ना, देखेंगे, देखिए शुरू में ही आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए रोल नंबर दिया हुआ है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन दिया हुआ है, एग्जाम का डेट ये 10 अगस्त 2022 को पेपर पूछा गया था 9 से 11 बजे के बीच में, और ये किसका है, फ़र्स्ट ईयर का है ना, fitter 1st year का। चलिए 22 नंबर का देखेंगे क्वेश्चन क्या दिया हुआ था, which material is used for the manufacturing of the lathe bed. Lathe bed का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, तो कास्ट आयरन के रूप में किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया है name of the part of ball pin hammer. Ball pin hammer X के रूप में यहाँ पे दिखाया गया है, इसका मतलब कि बाल पिन हथौड़े के भाग के नाम से दिखाया जाता है, तो इसका जो चिक है, ठीक है, देखिए बाल पिन हैमर यहाँ पे दिखाया गया ना, ये वाला बॉल के कलर होने के कारण बॉल पिन हैमर कहते हैं, इसे चिक कहते हैं, इसे आई कहते हैं, इसे हैंडल कहते हैं, और ये नीचे जो पार्ट है इसे फेस कहते हैं और इसे नेक कहते हैं, ठीक है। तो जो भी पूछेगा, अभी यहाँ पे ये वाला पार्ट दिखाया गया तो इसको क्या कहते हैं, चिक।
कभी कभी एग्जाम में डायरेक्टली ये वाला पार्ट दिखा के पूछ देता है तो इसे हाई बोलते हैं, इसको पूछ देता है तो इसको क्या बोलते हैं, तो इसे बोला जाता है क्या, बाल, बाल बोला जाता है, इसको हैंडल बोला जाता है। इसको पूछ देता है तो ये फेस कहलाता है, ये इसको नेक टाइप का बनाया तो ये नेक कहलाता है, ये सभी पूछ देता है एग्जाम में। चलिए आगे देखते हैं, चौबीस नंबर का क्वेश्चन दिया है, थोक उत्पादन में कौन सा कंपरेटर प्रयुक्त होता है, तो न्यूमेटिक जो कंपरेटर है उसको प्रयुक्त करते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये दिया है, what is the name of the mark X, X के रूप में यहाँ पे जो दिखाया गया है इसका नाम क्या है, ठीक है। तो देख लेते हैं चार ऑप्शन क्या दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे क्लैंप ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे क्लैंप किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, देखिए दिया हुआ है what is the name of micrometer, ये कौन सा माइक्रोमीटर दिखाया गया, तो ये डेप्थ माइक्रोमीटर दिखाया गया क्योंकि इसके द्वारा डेप्थ मापा जाता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे देखेंगे, आ, ये भी क्या है question, name the sheet metal operation, ये शीट मेटल ऑपरेशन दिखाया गया है, इसका नाम क्या है, तो ये शीट मेटल ऑपरेशन कौन सा है, ये ग्रूविंग करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, देखिए मैं फटाफट कर रहा हूँ कि आपको दिखा दूँ कि जो मैंने पढ़ाया है ना बिल्कुल उससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आया है। आप अगर फ़र्स्ट ईयर की एग्जाम देने जा रहे हैं तो फिटर की पूरी क्लास देख लीजिएगा, सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एक से लेकर मैंने पंद्रह तक पूरी वीडियो क्लास चला दी है, ठीक है। और एग्जाम से पहले मैंने पाँच घंटे का मैराथन चला दिया है, पाँच घंटे बारह मिनट का fitter 1st year का, जिसमें चार सौ अस्सी क्वेश्चन भारत स्किल निमित्त से थे, उसको मैंने कवर करा दिया है। ये चार सौ अस्सी क्वेश्चन वाला देख लेंगे ना, आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। अब देखिए इसमें दिया है कि what is the name of tool, ये कौन सा टूल है, तो ये क्या है, स्क्रैपर है। देखिए यहाँ पे फ्लैट स्क्रैपर है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, खुर-, सपाट खुरचनी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि रिवेट के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है, तो ये माइल्ड स्टील होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए आपका फिटर से जो क्वेश्चन है ना, टोटल क्वेश्चन पहले देख लीजिएगा, टोटल क्वेश्चन आपका कितना पूछेगा, पचहत्तर क्वेश्चन पूछेगा। पचहत्तर में जो क्वेश्चन होगा ना, पचास क्वेश्चन थ्योरी से रहेगा, ट्रेड थ्योरी के नाम से, और पच्चीस क्वेश्चन ना एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स होगा, ठीक है, पच्चीस क्वेश्चन। अब यहाँ पे पचास क्वेश्चन आपका फिर बटेगा, जिसमें पचास क्वेश्चन में अड़तीस आपका फिटर ट्रेड से रहेगा, छः क्वेश्चन आपका वर्कशॉप कैलकुलेशन से रहेगा और छः क्वेश्चन इंजीनियरिंग ड्राइंग से रहेगा, ठीक है। तो देखिए इसको हम लोग देखते हैं, इसमें हम लोग जो ट्रेड थ्योरी वाला पार्ट है यानी कि पचास क्वेश्चन वो देखेंगे। पचास क्वेश्चन जैसे कि अड़तीस क्वेश्चन फिटर वाला देखेंगे, इंजीनियरिंग ड्राइंग के छः क्वेश्चन देखेंगे और छः क्वेश्चन आपका वर्कशॉप कैलकुलेशन वाला देखेंगे। देखिए यहाँ माइल्ड स्टील करेक्ट आंसर हो जाएगा ना, क्या पूछा था, रिवेट निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री माइल्ड स्टील है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया है थिम्बल ग्रेजुएशन में वर्नियर माइक्रोमीटर एक वर्नियर डिवीजन का मान कितना होता है, तो ये zero point zero zero nine correct answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> दिया हुआ है फीलर गेज का उपयोग क्यों किया जाता है, तो ये क्या करने वाले, मिलने वाले भागों के बीच की गैप की जांच करने के लिए फीलर गेज का इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया हुआ था कौन सी धातु कई प्रकार के अम्लों के प्रतिरोध है, तो लीड जो है ना ये कई प्रकार के अम्लों का प्रतिरोध करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, what does denote the symbol. ये देखिए ये सिंबल किसको डिनोट करता है, तो इसके अगल बगल क्या है, रास्ता हुआ है, रास्ता है, तो ये क्या हो जाएगा इसका correct answer, give way correct answer हो जाएगा, ठीक है। आ, देख लेंगे, गिव वे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, चौंतीस नंबर दिया है why humming sound effect during arc welding. Arc welding के दौरान ध्वनि प्रभाव क्यों गुनगुनाते हैं, तो ये ला, लॉन्ग आर्क लेंथ जो होता है, लंबी चाप के लंबाई के कारण होता है आर्क की लेंथ। अगला देखेंगे what is the name of operation. ये ऑपरेशन कौन सा दिखाया गया है ना यहाँ पे, ये तो ये क्या बनाया जा रहा है यहाँ पे, तो ये अंडर कट शोल्डर बनाया जा रहा है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, दिया है व्हाट इज ए, प्राथमिक चिकित्सा में ए बी सी में ए किसको दर्शाता है, तो ये एयर वे को दर्शाता है। ए पूछेगा तो एयर वे, बी का पूछता तो ब्रेथ वे, और सी का पूछता तो सर्कुलेटरी वे करेक्ट आंसर होता है ना। तो कोई भी पूछ सकता है ए बी सी में, तो आपको याद रखना है ए का एयर वे, बी का ब्रेथिंग वे, सी का सर्कुले सर्कुलेशन वे याद रखना है। Name the mark as X of the file, X के फाइल का नाम यहाँ पे बताना है ना। देखिए तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फेरुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे फेरुल में आपको यहाँ पे फिगर बना के दिखा देता हूँ। ये एक इस प्रकार का फाइल है ना जो, और यहाँ पे जो नीचे वाला होता है पार्ट ये निकला होता है जिसमें लकड़ी को डाला जाता है, तो ये वाला फेरुल कहलाता है ना, याद रखना है। ये हैंडल है, ये पूछेगा तो हैंडल है, ठीक है, और ये वाला पार्ट्स पूछेगा तो ये एज है, ये याद रखना है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिया हुआ है अड़तीस नंबर का क्वेश्चन दिया है कि पाउडर मेट्रोलॉजी टेक्निक द्वारा कौन से टूल सामग्री का निर्माण किया जाता है, तो पाउडर मेट्रोलॉजी टेक्निक के द्वारा कार्बाइड जो है इसका निर्माण किया जाता है। तो देखिए अड़तीस क्वेश्चन जो है fitter 1st year से थे। अब इसके बाद मैंने बता दिया आप लोगों को छः क्वेश्चन आपका किससे रहेगा, डब्ल्यू सी एस से रहेगा, और छः क्वेश्चन इंजीनियरिंग ड्राइंग से रहेगा। तो चलिए उसको भी देख लेते हैं, पचास क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। देखिए वर्कशॉप कैलकुलेशन से कितना बताया मैं, छः क्वेश्चन बताया। तो अभी आपको क्वेश्चन वन दिखेगा वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइन, ये भी फ़र्स्ट ईयर का है। तो कैसा क्वेश्चन पूछा था वो देख लीजिए। एक इंच में कितने मिलीमीटर होते हैं, तो आपको पता है एक इंच में पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर होते हैं, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया है किस तापमान पर कोई ठोस द्रव में पिघलता है, तो मेल्टिंग पॉइंट पे ठोस द्रव में पिघलता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन दिया होता है, देखिए बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन दिया है, आप बस Pdf पढ़ लीजिए।
हाँ, और फिटर वाला क्लास आप लोग देख लीजिए, लिंक आपको देख दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। दिया एक साधारण मशीन के वेग अनुपात में यांत्रिक लाभ का अनुपात क्या है, तो ये क्या अनुपात है, ये इफिशियंसी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, ब्रिटिश सिस्टम में एक हार्स पावर कितने वाट्स के बराबर होता है, तो ब्रिटिश सिस्टम में 746 वाट के बराबर होता है, ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। चार के बाद पांचवा क्वेश्चन वर्कशॉप कैलकुलेशन का है, डब्ल्यू सी एस का है। एक आयत का क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी लंबाई 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर चौड़ाई दिया हुआ है, तो लंबाई गुणे चौड़ाई आपका क्या निकलता है, क्षेत्रफल निकलता है, तो दस गुणे आठ अस्सी हो जाएगा, अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन यानी कि इस डब्ल्यू सी एस की ला डब्ल्यू सी एस में टोटल छः क्वेश्चन पूछेंगे तो छठवां क्वेश्चन है डब्ल्यू सी एस का। उसके बाद क्या चालू हो जाएगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग छः नंबर का। तो चलिए मतलब छः क्वेश्चन चालू हो जाएगा, छः नंबर नहीं छः क्वेश्चन मतलब एक क्वेश्चन दो मार्क का है ना, तो कितना बन जाएगा, बारह नंबर का बन जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं तो आप लोग जरूर देखते रहिए, लास्ट तक बने रहिए। दिया है what is the value of tan forty five, tan पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, फोर्टी फाइव अंश। If sine पैंतालीस अंश का ऑलरेडी मान दिया हुआ है, साइन पैंतालीस का मान दिया हुआ है एक बटा रूट टू, तो ये कितने का मान होता है, तो साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है, साइन तीस अंश का मान एक बटा दो, साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटा रूट टू होता है ना। तो पैंतालीस अंश का मान एक बटा रूट टू हो गया, तो टेन पैंतालीस अंश का मान क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। ऐसे डायरेक्ट आंसर निकल कर आता है। आप लोगों ने वैल्यू याद किया होगा तो उससे भी आपका आंसर पता चल जाएगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, एक वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। टेन पैंतालीस अंश का मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब इंजीनियरिंग ड्राइंग में छः क्वेश्चन आएगा। अब दिया है identify the line line B, B line को आपको पहचानना है। तो यहाँ देखिए ये क्या है, ये वाला कौन सा लाइन है वो आपको बताना है। तो ये लाइन कौन सा है, डायमेंशन लाइन, करेक्ट आंसर हो जाएगा डायमेंशन लाइन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया हुआ है सही संरेखित सिस्टम आयाम की पहचान करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो आयाम दिया हुआ है देखेंगे उन्नीस, छः और सोलह, और इसके बीच जो ये डायमेंशन दिखाया गया है ये कौन सा टाइप का है ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखते हैं, चार ऑप्शन दिया हुआ है ना। देखिए ये आ, सही संरेखित सिस्टम की, देखिए एलाइन सिस्टम आपको बताना है, यहाँ पे एलाइन सिस्टम बताना है। चार ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे, ए वाला तो ये एलाइन सिस्टम नहीं है, बी वाला भी एलाइन सिस्टम नहीं है, सी वाला एलाइन सिस्टम दिया हुआ है। एलाइन सिस्टम का मतलब है कि एक ही लाइन में आपका डायमेंशन दिया होना, ठीक है। ये करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, ये डायमेंशन जो दिया हुआ है एलाइनिंग सिस्टम में दिया हुआ है। अगला तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, मानक के अनुसार कौन सा तीर सही है। तो देखिए मानक के अनुसार जो तीर सही है वो कौन सा तीर है, तो ए वाला पार्ट्स यहाँ पे बिल्कुल तीर सही बनाया गया है, क्योंकि तीर जब हम लोग बनाते हैं ना तो ये कितने के रेशियो में होना चाहिए, तो लम लंबाई और इसकी चौड़ाई वन रेशियो थ्री में होना चाहिए। जैसे अगर मान लीजिए हम लोग तीर ऐसे बना रहे हैं, ठीक है, तो इसकी ऊंचाई जो होनी चाहिए, अगर एक सेंटीमीटर का बनाए तो इसकी लंबाई कितनी होनी चाहिए, तीन, एक रेशियो तीन को आपको याद रखना है। बाकी देखेंगे तो तीर ऐसे नहीं बनाया जाता डायमेंशन लाइन में, ऐसे भी नहीं बनाया जाता और इस टाइप का भी नहीं बनाया जाता, यानी कि कभी भी रेशियो वन रेशियो थ्री का रखेंगे, ठीक है, ये थ्री रेशियो वन का रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दिया है आइडेंटिफाई द टूल, चौथे नंबर का क्वेश्चन है। ये क्या है, हैमर को दिखाया गया है, ठीक है, तो इसको ये कौन सा हैमर है, तो ये ball pin hammer correct answer हो जाएगा, बाल पिन हैमर, ठीक है। क्यों बाल पिन हैमर है, यहाँ से देखकर हम लोग पहचानते हैं बाल का तरह बनाया हुआ है तो बाल पिन हैमर है। बाकी आगे देखेंगे, दिया हुआ है आइडेंटिफाई द कन्वेंशन सिंबल, ये किसका सिंबल है, तो ये लिक्विड का सिंबल है, द्रव का सिंबल है, ठीक है, पानी का सिंबल है। करेक्ट आंसर द्रव किस में आ जाएगा, पानी का सिंबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिया है compass use to draw for, compass का उपयोग किसको ड्रा करने के लिए करते हैं, तो कंपास जो है उसका यूज हम लोग सर्कल वृत्त को बनाने के लिए करते हैं। तो आपको देख लिए डाब, यहाँ पे मैंने फिटर से अड़तीस क्वेश्चन को करा दिया, डब्ल्यू सी एस से छः क्वेश्चन और इंजीनियरिंग ड्राइंग से छः क्वेश्चन, टोटल पचास क्वेश्चन फिटर के करा दिए। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की फ़र्स्ट ईयर का मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आप लोग employability skill first year first year success career लिख के सर्च कर लीजिएगा तो आपका आ जाएगा वीडियो। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।